हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू दे चैनल और आज हम बात करने वाले हैं टाटा पंच के प्यॉर विद रिदम पैक के म्यूजिक सिस्टम के बारे में रिदम पैक में हमें क्या क्या मिलता है और रिदम पैक लेना क्या सही है या नहीं और इस वीडियो में हम आपको इसके OTC के display मिलती है, जिसके अंदर हमारे सारी चीज़े ये show करता है, और इसके नीचे ये कुछ music के controls मिलते हैं, ये हमारा इसके source वगयरा में, इसमें setting वगयरा check करने के लिए होता है, इसके बाद ये इधर वाला हमारा volume का button है, इससे आप और डाउन कर सकते हो, इसमें center वाला है, इससे आप ये म्यूट भी कर सकते हो इसकी वॉल्यम उसके बाद ये कुछ बटन दिये गए है ये होम का बटन है ये फेवरेट ये सॉंग इसका प्रीवियस सॉंग के लिए नेक्स्ट के लिए और ये बैक के लिए और ये वाला बटन जो है ये आपको अगर अपनी कॉल कंट्रॉल दिये गई है इसमें अगर आप बात करोगे सो बीच वाला ये है अपना ब्लूटुट से चलाने के लिए सोर्स का बटन है ये सोर्स आप चेंज कर सकते हो इसके तुरू और उसके उपर ये वॉल्यूम प्लस का बटन है आप देख पा रहे होंगे उसके नीचे से वॉल्यूम माइनक्ष का बटन है यह सा योय जबत अपना सुंग नैक्स्ट और प्रीविस करने के लिए अ जिसके नीचे यजश बटन दिय गया है यह आपको को Actually disrupt it करने के लिए है और यह कॉल अगर आती है तो कॉल के को डिस्कनेक्ट करने के लिए यह वाला बटन आपका कॉल टिक करने के लिए आपके साथ इसमें काल करता लिए तो यह तो यह कुछ अ पांच रिदम में आते हैं इसके और वेरियंट के साथ अगर हम रिदम पैक लेते हैं तो और इसके चार वडॉर्स में चार स्पीकर भी आते हैं इसमें ट्यूटर नहीं आता है रिदम पैक में तो चलिए अब आपको हम इसका एक सॉंग चला के दिखा देते हैं कैसा है इसका म्यूजिक का आउटपुट एक एंस का आउट हैं कि युछ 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 अवाई और आजा युछ तो दोस्तों कैसो लगा आपको तो म्यूजिक का यह आउटपुट पंच पे और रिदम का इसका म्यूजिक सिस्टम काफी अच्छा है और बहार से लगवाने की कोई खास कुछ जरूरत है नहीं तो आप भी मुझे कमेंट करके बताए कैसा लगा आपको वीडियो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच और आप चैनल पने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए हम और भी आगे नहीं वीडियो गाडियों से रिलेटेड आपके लिए लाते रहेंगे थैंक यू